नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप विंडोज़ जो सेवन है उसके अंदर वाईफाई की जो प्रॉब्लम आती है उसको आप 100% सोल्व कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों, आपने हमारी इस वाली वीडियो पे क्लिक किया तो हम उम्मीद करते हैं आपकी जो Windows 7 में जो वाईफाई की प्रॉब्लम आती है उसको 100% सोल्व कर देंगे, क्योंकि इसके अलावा आपको कोई और अलग वीडियो देखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, हम सबसे पहले जानते हैं कि हमारे सिस्टम में किन किन वजह से वाईफाई की प्रॉब्लम आती है। कई बार क्या होता है, हमारे वाईफाई का ड्राइवर है वो मिसिंग हो जाता है, या फिर हमारा वाईफाई डिवाइस ख़राब हो जाता है, या फिर कोई एक्सटर्नल कोई सेटिंग वगैरह चेंज हो जाती है, उनकी वजह से भी हमारा जो सिस्टम में वाईफाई काम नहीं करता है। तो आप देख पा रहे हो हमारे पास जो सिस्टम है उसके अंदर यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये जो लगा हुआ है वाईफाई, जो हमारा यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो उसके हम कैसे चेक करना है, जो हमारे सिस्टम है उसके अंदर वाईफाई है जो लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है, हमारा जो वाईफाई है सही है या ख़राब हो गया है, उसके लिए हम चेक करेंगे सबसे पहले कि हमारा वाईफाई सही है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम चेक करेंगे हमारा वाईफाई ड्राइवर इंस्टॉल है या नहीं है। तो हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे चेक करना होगा कि आपका जो वाईफाई डिवाइस है वो आपके सिस्टम में लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है। तो उसके लिए आपको जो यहाँ पे कंप्यूटर का ऑप्शन आ रहा है उस पर right click sorry left click करके एक बार राइट क्लिक करना होगा। उसके बाद चले जाना है आपको मैनेज के अंदर, ठीक है। तो मैनेज के अंदर जाने के बाद यहाँ पे डिवाइस मैनेजमेंट का ऑप्शन आ रहा है, तो सिंपली डिवाइस मैनेजमेंट पे क्लिक करोगे। उसके बाद ये कई बार क्या होता है, नेटवर्क जो ऑप्शन, नेटवर्क अडेप्टर का ऑप्शन है वो कुछ इस प्रकार से भी हाइड होता है, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो हमारा जो वाईफाई है, जो अडेप्टर है वो यहाँ पे हमारा शो कर रहा है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो USB wireless LAN cable LAN card का ऑप्शन आ रहा है। तो मैं आपको एक बार ये रिमूव करके दिखाता हूँ हमारा रिमूव होता है या नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको रिमूव करेंगे और यहाँ पे आप देख पा रहे हो हमारा जो वाईफाई लैन ड्राइवर जो वाईफाई है वो हट चुका है। अब हम इसको इंसर्ट कर देंगे अपने सिस्टम के अंदर, तो यहाँ पे दिखा चुका है, ठीक है। तो इससे हमें यह पता चलता है कि हमारा जो वाईफाई डिवाइस है वो हमारा सही है, हमारा सिस्टम में दिखा रहा है, ठीक है। तो उसके बाद हमारी दूसरी बारी आती है हमारे सिस्टम में सॉफ्टवेयर की, कि हमारे सिस्टम में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है या नहीं है, ठीक है। तो वैसे सब वो उस कैसे चेक करना है उसके लिए आपको ले जाना है कंट्रोल पैनल पे, ठीक है। कंट्रोल पैनल पे मैं आइकन को मिनिमाइज मिनी मीडियम कर लेता हूँ। उसके बाद आपको चले जाना है यहाँ पे प्रोग्राम अनइंस्टॉल पे, ठीक है। या यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे मेरा आ रहा है, यहाँ पे वायरलेस लाइन कार्ड आ रहा है, या फिर दूसरा भी आ सकता है, ये ये वाला या ये वाले, इनमें से कोई एक आएगा। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना होगा। अगर ये दोनों वाईफाई के ऑप्शन आ रहे हैं तो आपके सिस्टम में वाईफाई की समस्या, जो वाईफाई का ड्राइवर है उसकी भी समस्या नहीं है, वो भी आपके डिवाइस के अंदर इंस्टॉल है। तो हमने यहाँ पे चेक कर लिया हमारा वाईफाई भी ओके है, वाईफाई ड्राइवर भी ओके है। हाँ, यहाँ पे एक चीज़ और निकल के आती है, अगर आपका वाईफाई ड्राइवर नहीं है तो उसके बाद हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है कुछ इस वाले जिप फाइल का, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो इनमें से आपको इंस्टॉल कर लेना होगा आपके सिस्टम के अंदर अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका सॉफ्टवेयर सपोर्ट करे।
जैसे फर्स्ट आता है ये वाला, तो इस वाले में जो फर्स्ट पे ही जाओगे ये वाले पे, तो इसमें विंडोज़ ड्राइवर आएगा। उसके बाद इसको डबल क्लिक करके रन कर देना है और इसको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। और दूसरा सॉफ्टवेयर आता है ये वाला वाईफाई के अंदर, इसमें चले जाओ विंडोज़ के अंदर और इस वाले ड्राइवर को आपको डबल क्लिक करके इंस्टॉल करना है। अगर इन दोनों के बाद भी आपका सिस्टम में वाईफाई नहीं काम कर रहा तो आप नए फ्रेश इंस्टॉल कर रहे हो उसकी बात है, तो अगर तब भी काम नहीं कर रहा तो आपको कुछ सेटिंग करनी होगी, वो मैं आपको अभी आगे बता रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अब जानते हैं हमें अगली सेटिंग क्या करनी होगी हमारे वाईफाई को चलाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको चले जाना है कंट्रोल पैनल के अंदर। कंट्रोल पैनल के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो नेटवर्क एंड, यहाँ पे आ रहा है नेटवर्क एंड इंटरनेट, ठीक है। हाँ, नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली यहाँ पे इंटरनेट ऑप्शन पे चले जाना है और यहाँ पे जाने के बाद आपको करना क्या होगा, यहाँ पे एडवांस ऑप्शन आ रहा है। सिंपली एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करोगे और यहाँ पे नीचे आओगे तो यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली आपको इसको रीसेट कर देना। सिंपली यहाँ से रीसेट करके जो भी आपकी कोई गलत सेटिंग हो रही होगी वो आपकी रीसेट हो जाएगी। थोड़ा इस प्रोसेस के बाद आप देख पा रहे होगे, इसके बाद इसको कैंसिल कर देना है। आपको एक बार चेक करना आपका जो वाईफाई है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो यहाँ पे हमारा इस कंडीशन में हमारा वाईफाई काम नहीं कर रहा है, तो आपको अगला प्रोसेस करना होगा। अगले प्रोसेस में आपको क्या करना होगा, सिंपली वहाँ पे इंटरनेट ऑप्शन पे जाते हैं। उसके बाद आपको चले जाना है कॉन्फ़िगरेशन पे, ठीक है, उसके ऊपर चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे लाइन एंड सेटिंग का ऑप्शन है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे ये देखना है, यहाँ पे ऑटोमेटिक डिटेक्टेड है या नहीं है। अगर है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो इस पर क्लिक कर लेना है, यहाँ पे टिक कर देना है और ओके करके यहाँ से ओके कर देना है, ठीक है। ये काम आपका कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपको चेक करना है आपका जो वाईफाई है वो काम किया या नहीं किया, ठीक है। अगर तब भी काम नहीं करना तो आपको चले जाना है यहाँ पे इंटरनेट एंड शेयरिंग सेंटर पे, ठीक है। इसके ऊपर चले जाने के बाद यहाँ पे जो ऑप्शन देख पा रहे होगे चेंज अडेप्टर सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली उस पर क्लिक करेंगे। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, यहाँ पे लाइन का आ गया, यहाँ पे वाईफाई का आ गया। तो यहाँ पे इसको राइट क्लिक करके इस पर लेफ्ट क्लिक करके वापस से राइट क्लिक करोगे तो यहाँ से अगर आपका डिसेबल है तो इसको इनेबल कर देना है। तो यहाँ पे मेरी इस कंडीशन में मेरा वाईफाई काम कर चुका है, तो यहाँ पे इसको भी हम एक बार इनेबल कर देते हैं और इसको भी इनेबल कर देते हैं। अगर जितने भी दिखा रहे हैं आपको सभी को इनेबल कर देना है। उसके बाद आपका वाईफाई अगर ऐसे दिखा देता है बहुत अच्छी बात है, आपका वाईफाई काम करने लग गया है। तो यहाँ पे मैं एक बार पासवर्ड डाल लेता हूँ अपने, मैंने वाईफाई डाल दिए वो यहाँ पे मैं एक्सेप्ट भी कर लेता हूँ। देखते हैं हमारा वाईफाई कनेक्ट होता है या नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा वाईफाई कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे हमारा वाईफाई कनेक्ट हो चुका है, कोई समस्या नहीं है। अगर इसके बाद भी आपका वाईफाई काम नहीं करता है तो आपको करना क्या होगा, जैसे जिस डिवाइस में भी आपकी वाईफाई लगा हुआ है उस पर राइट क्लिक करना होगा। जैसे हमारे यहाँ पे ये वाला ड्राइव, इस पर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद आपको चले जाना है यहाँ पे प्रोग्राम में, शायद प्रॉपर्टीज था वो प्रॉपर्टीज के अंदर जाना होगा। उसके बाद यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको जाना पड़ेगा यहाँ पे डिवाइस, यहाँ पे ड्राइवर में, ड्राइवर में जाने के बाद यहाँ पे अपडेट ड्राइवर का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली अपडेट ड्राइवर पर क्लिक करना है। और यहाँ पे ऊपर आ रहा है search automatically update device software, ठीक है, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। और ये थोड़ा लोडिंग लेगा कुछ इस प्रकार, थोड़ा हमें वेट करना होगा। और ये हमारा अपडेट होके आ चुका है, हमारा अपडेट कंप्लीट हो चुका है। ये वाला ये काम भी हमारे कंप्लीट कर दिया है। तो इसके बाद आपको चेक कर लेना आपका वाईफाई काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो आपको सभी को कट कर देना है और वापस से चले जाना है यहाँ पे सीपीयू के अंदर। सीपीयू पे राइट क्लिक करोगे, वापस से मैनेज मैनेजमेंट का ऑप्शन आ रहा है, मैनेजर है शायद। उसके बाद डिवाइस मैनेजर पे चले जाना है। डिवाइस मैनेजर पर जाने के बाद यहाँ पे नेटवर्क एडेप्टर का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करना है आपको और इस पर राइट क्लिक कर देना है आपको, ठीक है। लेफ्ट क्लिक करके, सॉरी राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक करना है। लेफ्ट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो चेंज, यहाँ पे सर्च फॉर हार्डवेयर चेंज का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करना है आपको। और यहाँ पे आपके जो डिवाइस है उसको ये स्कैन करेगा, आपने जो भी चेंजमेंट किए हैं वो आपके सेव हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो अगर आपके जो डिवाइस यहाँ पे चेंज हो जाता है, इसके बाद कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद मैं हंड्रेड परसेंट उम्मीद करूँगा आपका जो वाईफाई है इनमें से किसी न किसी स्टेप पे काम कर गया होगा। अगर आपका जो वाईफाई अब भी काम नहीं कर रहा तो आपको लैपटॉप के अंदर यूज कर रहे हैं तो आपको जो कई बाई डिफ़ॉल्ट फ्लाइट मोड पे होता है आपका सिस्टम, बाई डिफ़ॉल्ट उनमें की के रूप में वाईफाई को बंद करने का ऑप्शन होता है, तो उस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। उस की के ऊपर प्रेस करके आपको अपना वाईफाई इनेबल कर लेना है। या फिर आपका जो विंडोज़ जो आप सिस्टम यूज़ करें, लैपटॉप नहीं सॉरी डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं, तो डेस्कटॉप के अंदर आपको क्या करना होगा कि आपका जो वाईफाई काम नहीं कर रहा है, आपके सभी डिवाइस ओके हैं, तो आपकी जो विंडोज़ है उसको आपको री इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद ये प्रोसेस करना है। तो उम्मीद करूंगा आपके हंड्रेड हंड्रेड परसेंट आपके जो वाईफाई काम करने लग जाएगा। तो ये वीडियो देखने के बाद आपकी जो वाईफाई है अगर काम करने लगी है तो हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दोगे वीडियो को, ठीक है। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।